नमस्कार दोस्तों आपका अपने यूट्यूब चैनल इंगलीज का फंडा में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम ऐसे 100 interrogative English sentences के बारे में सीखेंगे जिनहें आप अपने बच्चों के साथ यूज कर सकते हैं और उनको इंगलीज बोलने का महौल दे सकते हैं उमीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी अच्छे लगे तो प्लीज लाइक कर देना और दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना अगर आप हमारे चैनल पर बिल्कुल नए हैं तो हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए चले दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के आज की वीडियो की शुरुवात करते हैं आज का पहला सेंटेंस है प्यारे दोस्तों क्या तुम्हें कार्टून पसंद है इसी कहेंगे डू यू लाइक कार्टून अगला सेंटेंस है तुम्हारा पसंदिदा कार्टून कौन सा है इसी कहेंगे अगला सेंटेंस है तुम्हें कौन सा खेल सबसे ज़्यादा पसंद है इसे कहेंगे विच गेम डू लाइक दे मोस्ट अगला सेंटेंस है तुम्हारे हाथ में कितनी उंगलिया है इसे कहेंगे How many fingers are there in your hand How many fingers are there in your hand अगला सेंटेंस है तुम कौन सी ड्रेस पहनना पसंद करते हो इसे कहेंगे विच ड्रेस दू यू लाइक तू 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 यू अगला सेंटेंस है क्या तुम नमक पकडा दोगे इसे कहेंगे विल यू पास दशोल्ट अगला सेंटेंस है क्या तुमने होमवर्क कर लिया इसे कहेंगे विल यू फिनिश्ट यूर होमवर्क अगला सेंटेंस है दोस्तों क्या तुमने दाथ साफ कर लिये इसे कहेंगे विल यू ब्रस्ट यूर टीथ इसे कहेंगे, Have you taken your food? अगला sentence है दोस्तों, क्या तुम वहां जा सकते हो? इसे कहेंगे, Can you go over there? अगला sentence है, क्या तुम मेरे बिना रह सकते हो? इसे कहेंगे, Can you live without me? अगला sentence है, क्या तुम ने उससे लड़ाई की थी? इसे कहेंगे, had you fight with him, had you fight with him, अगला sentence है, क्या तुमने bag pack कर लिया, इसे कहेंगे, have you packed your bag, have you packed your bag, अगला sentence है, क्या तुम नहा लिये, इसे कहेंगे, have you taken bath, have you taken bath, अगला sentence है, दोस्तों, क्या तुमने अपना mood होया, इसे कहेंगे, have you washed your face, have you washed your face, अगला sentence है, तुम्हारे जूते किसने polish किये, इसे कहेंगे, who polished your shoes, who polished your shoes, अगला sentence है, क्या तुमने अपनी notebook bag में रख ली, इसे कहेंगे, have you put your notebook in your bag, have you put your notebook in your bag, अगला sentence है, क्या तुमने साबुन से हाथ धोये, इसे कहेंगे, have you washed your hand with soap, have you washed your hand with soap, अगला sentence है, तुम कौन कौन सी टोफी खाते हो, इसे कहेंगे, which all candies do you eat, which all candies do you eat, अगला sentence है, तुमने remote कहां गुम कर दिया, इसे कहेंगे, where have you lost the remote, where have you lost the remote, अगला sentence है, क्या तुम मार्केट चलोगे, इसे कहेंगे, will you come to the market, will you come to the market, गला sentence है, क्या तुम दूद पियोगे, इसे कहेंगे, will you drink milk, will you drink milk, अगला sentence है दोस्तों, क्या तुम लुका छिपी खेलोगे, इसे कहेंगे, will you play hide and seek, अगला सेंटेंस है, सबसे पहले कौन सोएगा? इसे कहेंगे, क्या तुमने अपनी किताब का पेज भाड़ा था? इसे कहेंगे, अगला सेंटेंस है, तुम कितनी देर खेल ले? इसे कहेंगे, अगला सेंटेंस है, दोस्तों, तुम्हारे पापा का बाते हैं, इसे कहेंगे, वेन ड़स यूर फादर कम? अगला सेंटेंस है, क्या तुमने उसकी पिटाई की? इसे कहेंगे, अगला सेंटेंस है, क्या तुम बाल कटवाओगे? इसे कहेंगे, अगला sentence है यह किसका pen है इसे कहेंगे अगला sentence है दोस्तों तुमने कमीज उल्टी क्यों पहनी है इसे कहेंगे वाई आर यू वेरिंग शर्ट इनसाइड आउट अगला sentence है क्या तुमने अपना कमरा साफ कर लिया इसे कहेंगे अगला sentence है क्या तुम अपने बाल खुद कंगी कर सकते हो इसे कहेंगे अगला sentence है दरवाजा किसने बंद किया इसे कहेंगे फर्ष पर पाने किसने गिराया इसे कहेंगे अगला sentence है क्या तुम फर्ष साफ कर सकते हो इसे कहेंगे अगला sentence है दोस्तों बैड सीट किसने खराब की इसे कहेंगे अगला sentence है तुमने पैसे किसको दिये इसे कहेंगे तुमने पैसे कहां खर्च किये इसे कहेंगे अगला sentence है तुमने क्या खरीदा इसे कहेंगे तुम स्कूल से कब आए इसे कहेंगे तुमने आज स्कूल में कोई गलती की इसे कहेंगे अगला sentence है तुम परिशान क्यों हो इसे कहेंगे वाई आर यू वरीट अगला sentence है तुम अपने मम्मे पापा के बारे में क्या सोचते हो इसे कहेंगे वाट दो यू थिंक अबाउट यू पेरेंट्स अगला sentence है क्या वो तुम से प्यार करते हैं इसे कहेंगे अगला sentence है पर्दा किसने गिराया इसे कहेंगे अगला sentence है क्या तुमने कुछ चुराया इसे कहेंगे अगला sentence है दोस्तों क्या तुमने कुछ चिपाया इसे कहेंगे अगला sentence है तुम कौन सी आइसक्रीम खाते हो इसे कहेंगे अगला sentence है तुम्हारा जनम दिन कब है इसे कहेंगे अगला sentence है क्या तुमने अपना जनम दिन मनाया इसे कहेंगे अगला sentence है तुम्हारी बर्थडे पार्टी में कौन कौन नहीं आया इसे कहेंगे अगला sentence है क्या तुम्हारे दोस्तों ने बदहाई दी इसे कहेंगे अगला sentence है तुम इतने शरारती कैसे हो सकते हो इसे कहेंगे अगला sentence है तुम इतने चिड़ चिड़े क्यों हो इसे कहेंगे तुम क्या बनना चाहते हो इसे कहेंगे अगला sentence है दोस्तों तुम कितनी देर पड़ते हो इसे कहेंगे अगला sentence है मुझे कौन पकड़ेगा इसे कहेंगे अगला sentence है तुमने ये कैसे किया इसे कहेंगे अगला sentence है प्यारे दोस्तों तुमने अपने दोस्त को धमकी क्यों दी इसे कहेंगे अगला sentence है तुम किस से मिलते जुलते हो इसे कहेंगे अगला sentence है तुमहरा लक्षे क्या है इसे कहेंगे तुमहरा सपना क्या है इसे कहेंगे अगला sentence है दोस्तों क्या तुम पेड़ पर चड़ सकते हो इसे कहेंगे अगला संटेंस है तुम कितनी देर तक रशी कूधते हो इसे कहेंगे अगला संटेंस है कल तुम सुभह की सहर के लिए कब गए थे इसे कहेंगे वेन डिडियू गो फॉर मॉर्निग वॉक यस्टरडेए अगला संटेंस है क्या तुम्हारी तबियत ठीक नहीं है इसे कहेंगे अगला संटेंस है क्या तुमने कोई दवाई ली इसे कहेंगे अगला संटेंस है क्या किसी डॉक्टर के पास चले इसे कहेंगे अगला संटेंस है क्या तुम्हारा कुछ खाने का मन है इसे कहेंगे Do you feel like eating something अगला सेंटेंज है तुम किस के साथ जाओगे इसे कहेंगे With whom will you go अगला सेंटेंज है मेरा फॉन चार्जिंग से किस ने हटाया इसे कहेंगे Who removed my phone from charging अगला सेंटेंस है तुम ये कहां से लाए थे इसे कहेंगे वेर फ्रॉम दिड्यू ब्रिंग इट अगला सेंटेंस है क्या तुम खाना खाते खाते सो जाते हो इसे कहेंगे, Do you sleep while eating food? अगला sentence है, क्या तुम शांती से नहीं बैठ सकते? इसे कहेंगे, Can't you sit silently? अगला sentence है, तुम सिर जुका कर क्यों चलते हो? इसे कहेंगे, Why do you walk bending your head down? अगला sentence है, क्या तुम ने नमस्ते किये? इसे कहेंगे, Did you greet? अगला sentence है, क्या तुम ने फ्रिज से cold drink ली? इसे कहेंगे, Have you taken cold drink from the fridge? अगला sentence है, प्यारे दोस्तों, क्या तुम अपने मामा जी के घर चलोगे? इसे कहेंगे, Will you come to your maternal uncle's house? अगला sentence है, तुमें homework करने में कितना time लगेगा? इसे कहेंगे, How much time will you take to finish your homework? अगला sentence है, तुम पीजा कब-कब खाते हो? इसे कहेंगे, How often do you eat pizza? अगला sentence है, दोस्तों, क्या तुम साइकिल की सवारी करोगे? इसे कहेंगे, Will you take a ride on bicycle? अगला sentence है, तुम अपनी मम्मी से नराज क्यों हो? इसे कहेंगे, Why are you angry with your mom? अगला sentence है, क्या तुम ने बात करने की कोशिश की? इसे कहेंगे, Have you tried to talk? अगला sentence है, ये तस्वीर किसने बनाई? इसे कहेंगे, Who painted this picture? अगला sentence है, दोस्तों, तुमने अपनी जुराब क्यों नहीं बदली? इसे कहेंगे, Why did you not change your socks? अगला sentence है, क्या तुमने इंदर धनुस देखा है? इसे कहेंगे, Have you seen the rainbow? अगला sentence है, दोस्तों, क्या तुमने कभी किसी का दिल दुखाया है? इसे कहेंगे, Have you ever hurt anyone? अगला sentence है, तुम मुझ पर भरुसा क्यों नहीं करते? इसे कहेंगे, Why don't you trust me? अगला sentence है, प्यारे दोस्तों, क्या तुम ये याद रखोगे? इसे कहेंगे, Will you remember it? अगला sentence है, क्या उसने तुमसे बात की? इसे कहेंगे, Had he talked to you? अगला sentence है, तुमने गाली क्यों दी? इसे कहेंगे, Why did you abuse? अगला sentence है दोस्तों, क्या ये गलती दुबारा करोगे? इसे कहेंगे, Will you repeat this mistake? अगला sentence है, तुम खुश क्यों नहीं रहते? इसे कहेंगे, Why don't you live happily? अगला sentence है, क्या तुम कभी स्कूल से गायब हुए हो? इसे कहेंगे, Have you ever bunked from school? अगला sentence है, क्या तुम पापा से डरते हो? इसे कहेंगे, Do you afraid of your father? अगला sentence है, तुम किस को ज़्यादा प्यार करते हो? इसे कहेंगे, Whom do you love more? अगला sentence है, तुम किस किस को अपना आदर्श मानते हो? इसे कहेंगे, Whom all do you consider your ideals? आज के लिए इतना ही प्यारे दोस्तों, बहुत जल मिलते हैं नई वीडियो में, नई sentences के साथ. उमीद है, आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर देना और दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना. अगर आप हमारे चैनल पे बिल्कुल नए, तो हमारे चैनल भी सब्सक्राइब कर लेजिए. अपना ख्याल रखे, सुरुक्षित रहे, जै हिंद, जै भारत!